इस वक्त की बड़ी खबर प्रशासनिक गलियारों से निकलकर सामने आ रही है। बिहार सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए कई IAS अधिकारियों का तबादला कर दिया है। इसके साथ ही कई जो सीनियर IAS अधिकारी हैं वो प्रमुख बनाए गए हैं। बता दें आपको कि बिहार में सरकार ने सीनियर IAS का बड़े पैमाने पर तबादला किया है। बिहार के गृह विभाग से लेकर वित्त और शिक्षा विभाग जैसे कई अहम विभागों की जिम्मेवारी संभाल रहे IAS अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव एस सिद्धार्थ को गृह विभाग का नया अपर मुख्य सचिव बनाया गया है। उधर आरोपों से घिरे प्रत्यय अमृत को एक और विभाग का जिम्मा दे दिया गया है। उन्हें आपदा प्रबंधन विभाग का नया मुख्य सचिव बनाया गया है। वहीं बात की जाए तो गृह विभाग का काम संभाल रहे चैतन्य प्रसाद को अपर मुख्य सचिव गृह विभाग और अपर मुख्य सचिव निगरानी विभाग से हटाकर अपर मुख्य सचिव जल संसाधन विभाग बिहार पटना के पद पर तैनात किया गया है। चैतन्य प्रसाद अगले आदेश तक अपर मुख्य सचिव लघु जल संसाधन विभाग के अतिरिक्त प्रभार में रहेंगे। सरकार ने बहुचर्चित IAS अधिकारी के के पाठक को मद्य निषेध विभाग से हटा दिया है। के के पाठक को स्थानांतरित करते हुए अगले आदेश तक अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग बिहार पटना के पद पर पदस्थापित किया गया है। के के पाठक महानिदेशक बिहार लोक प्रशासन एवं ग्रामीण विकास संस्थान बिबार्ड पटना के अतिरिक्त प्रभार में बने रहेंगे। वहीं स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ पथ निर्माण विभाग के अपर मुख्य सचिव का काम देख रहे प्रत्यय अमृत को एक और विभाग का जिम्मा दे दिया गया है। उन्हें अपर मुख्य सचिव आपदा प्रबंधन विभाग की जिम्मेदारी दी गई है। उधर लंबे समय बाद एस सिद्धार्थ को वित्त विभाग से हटाया गया है। सिद्धार्थ मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव और कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव भी हैं। उन्हें वित्त विभाग से हटाकर बिहार के गृह विभाग की जिम्मेवारी दी गई है। इसके साथ ही सीएम के मुख्य सचिव और कैबिनेट के अपर मुख्य सचिव का काम देखते रहेंगे। IAS अधिकारियों के तबादले की जो पूरी लिस्ट है आप इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं। निश्चित तौर पर बड़े सीनियर अधिकारियों के साथ साथ जो कई विभागों के प्रमुख हैं उनका भी बदलाव किया गया है और पुराने IAS अधिकारी को ध्यान में रखते हुए जो अतिरिक्त प्रभार है वो भी दिया गया है। निश्चित तौर पर एक लंबी फहरिस्त जो है वो निकलकर सामने आई है, जहां सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए कई जो IAS अधिकारी हैं उनका तबादला किया। इसके साथ ही जो सीनियर IAS अधिकारी हैं उन्हें नए विभाग का प्रमुख बनाया है। राजनीतिक गलियारों से जुड़ी हर एक खबर आपको फर्स्ट बिहार पे मिलेंगी। बने रहे फर्स्ट बिहार झारखंड के साथ। धन्यवाद।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.